पूरा देश होली के रंगों में डूबा हुआ है, हर तरफ होली की ही धूम मच्ची है, उत्रखन में भी जगा जगा होलियार लोग गीतों के साथ होली काते हुए रेलिया निकाल रहे हैं, खड़ी और बैठकी होली का आयोजन किया जा रहा है, घर-घर में गुजिया और तम इन गाउं में होली ना मनाने की परंपरा आज भी कायम है, जबकि इन गाउं से सटे दूसरे गाउं में होली पर कोई पाबंदी नहीं है, वहां हर्शो उल्लास के साथ होली मनाई जाती है, आखिर क्यों उत्रखन के कुछ गाउं में होली पर बैन है, ये जानने से पहले ज जिले और रुद्रपर्याग में कुछ गाउ में होली नहीं मनाई जाती है। इन गाउ में होली मनाना अप्षबुन माना जाता है। यहां होली खेलने और मनाने से लोग डरते हैं कि कहीं कोई अन्होनी ना हो जाए। पिथोड़ागर जिले के तहसील, धार्चुला, मुनसियारी और डीडी हाट के करीब सौ गाउ में होली पूरी तरह से बैन है। यहां पूरवजों के समय से ही यह परंपरा चली आ रही है जो की मिथक के तौर पर देखी जाती है। आज भी यह परंपरा समाप्त नहीं होई है। यहां यह आशंकर रहती है कि होली मनाने से कोई बहुत बड़ी दुर्गटना हो जाएगी या अन्होनी हो जाएगी। देखा। रांथी, जुम्मा, खेला, स्यामकुरी, खेत, जुमुकु, गलाती, गगुर्वा सहित, कई गाउं छिपला के दार में इस्थित है। जहां होली पर कोई भी उल्लास नहीं होता। रंगों से पूरी तरह परहेज होता है। वही मुंस्यारी के चौना, पापड़ी, मालूपाती, हरकोट, मल्ला, घोरपटा, तल्ला, घोरपटा, मानी टुंडी, पैकुटी, फाका, वादनी सहित, कई गाउं में होली नहीं मनाई जाती। चौना के बुजुर्ग के बताते हैं कि पूरवजों के अनुसार, एक बार होलियार देवी के प्रसिद भराडी मंदिर में होली खेलने जा रहे थे। तब सापों ने उनका रास्ता रोग दिया। इसके बाद जो भी होली का महंत बनता था या फिर होली गाता था तो उसके परिवार में कुछ न कुछ अन्होनी घटना हो जाती थी जिसे देखते हुए ही यहां होली मनाना बंद कर दिया गया। बुजुर को बताते हैं कि यहां की कई पीडियां गुजर गई लेकिन होली नहीं मनाई गई। इसी तरह डीडी हाट के दून कोट छेतर के ग्रामिर बताते हैं कि अतीत में गाउं में होली मनाने पर कई प्रकार के अपशकुन हुए हैं। पुरवजो ने उन अपशकुनों को होली से जोड़ कर देखा। तब से होली ना मनाना एक परंपरा हो गया। आज भी ग्रामिर आसपास के गाउं में मनाई जाने वाली होली तक में शामिल नहीं होते। रुद्रप्रियाग में भी कुछ गाउं ऐसे हैं जहां होली पूरी तरह से बैन है। इसके पीछे ईस्ट देवी की पूजा से जुड़ी कुछ परंपराएं हैं। यहां तीन गाउं ऐसे हैं जो होली महुटसव से दूर रहते हैं। यह ना तो रंग एक दूसरे पर डालत अलकनंदा घाटी में ये तीनों गाउं बसे हैं। लोकेशन की बात करें तो ये तीनों गाउं बद्रिनाथ नैशनल हाईवे पर रुद्र प्रियाग से कुछी दूरी पर इस्थित घोलती कज़वे के ठीक सामने दाई और बसे हैं। यहाँ ज्यादा तर अनुसूचित चात मादेवी त्रिपुरा सुंदरी के नराज होने से लोक डरते हैं। ऐसा कई बार हुआ जब यहाँ होली खेलने की कोशिश की गई और उसी साल कुछ न कुछ अन्होनी घटना हुई। इसी डर से यहाँ होली नहीं खेली जाती है। अगर आपके पास भी ऐसी ही कोई जानका